चना पालक बथुआ और मेथी इत्यादी के साग तो आपने तमाम खाया होगा लेकिन जिस साग के बारे में हम बताने जा रहे हैं उसे अगर संजिवनी बुटी कहें तो कोई गलत नहीं होगा ठंधी में गर्मी प्रदान करने वाला यह महत्तु प्रुण साग एक बड़ी और सधी के रूप में काम करता है जी हाँ हम बात करें सुनसुनिया साग की जो नक केवल खाने के लिए प्रयोग किया जाता है बलकि आयूरबेद में भी इसके बेहद लाबकारी उपयोग बताये गये हैं इसके साग का सेवन करने से आखों की रौशनी पेट के रोग संक्रमड यूरिक एसीड और घाव को भरने जैसे तमाम रोगों को जड़ से खत्म करने में काम्याब सिद्ध होता है इसका तो प्रयोग बहुत सालों से होता रहा होगा लेकिन लोग पहचानते नहीं होंगे इसका प्रयोग जो है मेंली की जो आंक नेत्र जो इसका साख खाने से नेत्रोग जिनकी जोती बढ़ जाती है आंकों के रोशनी बढ़ती है और अगर इसके स्वरस निकाल लिए मतलब यूटी आई जिसको कहते है उसके लिए बहुत है अगर आप इसी के एक से दो ग्राम चूर्ण को समभाग मिस्टरी के साथ मिलाकर खाएंगे तो मुत्रा घात या जो रीनल कैलकुलस या पत्थरी की शिकायत होती हो दूर हो जाती है चांगेरी का साग जो है वह के सब पका के दिया जाए तो इंडाइजिशन जिसको खाना ठीक से नहीं पसता उसका खाना पचने लग जाता है सबसे इंपोर्टेंट बात तो यह है जो आजकल लोगों को बहुत दर यूरिक एसीड बढ़ने के शिकायतार जिसको गौटी आर्थरैटी से अवात्रक्त कह जाते हैं अगर इस साग को घी में पका के खाया जाए तो यूरिक एसीडिक दर नॉर्मल हो जाता है दूसरी चीज के आजकल एंजाइटी कारण लोगों को नीद नहीं आती इंसोम्निया के प्रॉब्लम होती है तो अभी इस साग को खाएंगे तो उनको नीद ना आने के प नंदन उपाध्याय की रिपोर्ट